बिस्मिल्य रह्माल रहीम आज हम फस्टर बारजी चैप्टर नबर फोर का लेक्टर नबर थी कंटिन्यू करेंगे इससे पहले हमने सेल थियोरी और टाइपस ऑफ सेल पड़े जिसमें प्रोक्रियार्टिक और यूक्रियार्टिक सेल को डिफाइन किया गया था इसके लावा सेल थियूरी में जो जो सैंटिस्ट आए थे सो आजकर एक्सेलन कुछ सवालात से शुरू करेंगे मसलन सबसे परहा तो वह जनल से स्वाल कि वाट इस सैल सो सैल क्या होता है बला सैल इदा स्ट्रॉक्श्रल एंड फंक्शनल आजड एंड नाच। स्ट्रॉक्श्रॉक्श्र एंड नाच वह साथ बलास रहति सेल रहतिम जो जो बलास बलाद वाट कि साथ स्ट्रॉक्श्रॉक्श्रा कर दैता है is what is cytology ? पता है जी क्या होती है cytology ? नहीं ? okay cytology is study of cells नहीं बोद इसका structure नहीं इसकी और cell के anatomy क्या है structure structure and function नहीं इसका function क्या है so structure and function तो नहीं इसमें discuss के जाते हैं तो cytology is study of cells इसके लावा कौन कौन सी techniques हैं इसके जरीए हम cells को study कर सकते हैं like what are the techniques we can study cells so इसमें सबसे बहुत जारे पाता है so we do microscopy के हम cells की करते हैं slide बनाते हैं slides और slide को पिर हम microscope के नहीं देखते हैं जिसके नहीं stage होता है आप पता होगा आपको सारा कुशा है so which make it microscope नहीं इसके हम microscope करते हैं say microscope में फिर मजीद types आ जाते हैं like हम इसके compound microscope नहीं लाइट microscope भी यूज कर सकते हैं say या फिर हम electron microscope जो के ज्यादा resolution ज्यादा magnification पर काम करते है electron microscope say इसके लावा एक technique यूज़ती है staining के cell zone से है ना usually colorless हमें feel होते हैं जब हम देखते हैं slide पे तो इसके लिए फिर हम इसके staining करते हैं इस slide के पर कोई ना कोई stain डालते हैं like हम इसमे blue stain डालते है so we use stain ठीक है इन चीज़ों के आपके बुक में जिकर नहीं है इतना लेकिन फिर भी यह required होते हैं को कि इसके बगार आप cell study नहीं कर सकते हैं Microscopy के इलावा हम centrifugation करते हैं या अगर हमें cellular parts study करने है तो centrifugation करते हैं हम cells को ठीक और अगर जादा हमें more detail चाहिए तो हम ultra centrifugation करते हैं ultra centrifugation ठीक है नहीं हम उसकी revolution per minute बहुत जादा बढ़ा देते हैं so ultra centrifugation होता है जिसके विए से हमें मुतलिव ribosomes हो गयरा लादा नजर आएंगे जो इसकी unit होती है saved burge ठीक है मुतलि ribosomes में आपने बढ़ा होगा 70s होता है या फिर 80s या आगे हम बढ़ेंगे तो ठीक है वो इसी की centrifugation की unit होती है तो यह तो था है जिस तरह हम cells को study कर सकते हैं मुतलि cells का structure किससा study होगा macroscopics से electron microscope stain यूज़ करेंगे दूसर अगर हमने पार्स study करने तो हम centrifuge apply करेंगे इस cells को तो इनी revolution देंगे और उसके इनके पार्स लाद लाद होगा जिसे हम study कर सकते हैं तो चले अब हम आते हैं cells होता किस किसम का इनी कैसे इसे बना सकते हैं like this is a small cell center में इसकी नुकलिस होगा okay इसके दो पार्स है cell has two parts सबसे पार्स होगा इसका all including inner इसके हम कहते हैं protoplasm इस cell has two parts first one is protoplasm then second one is its membrane that is plasma membrane you can say it plasma membrane जो इसको surround रहे हैं जो इसकी boundary बना रही है say इसके लावा इसके center में निक्रेस कर रहे हैं protoplasm के फिर दो पार्ट हो जाएंगे यानि it contain protoplasm के आगे फर्दर हम दो पार्स कर देगे like एक तरिसमें जगा cytoplasm then center में इसके nucleus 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 so cell के दो पार्स होए protoplasm, plasma membrane protoplasm के दो पार्स होए cytoplasm और nucleus but इसके दो पार्स बजहीं दो जाते हैं वासन cytoplasm के सबसे पर दो नुक्लियस अगा this is nucleus फिर ये बीच में सारा गैप है, from nuclear membrane to plasma membrane, nuclear membrane से plasma membrane किसे हम cytoplasm कहते है, plasma membrane तो हो गया, इसके रवाद नुकलिस के अंदर कुछ chromatin material होगा, जारे बाद है और फिर सिट्रप्लासम के मुझली और नेलिस मोजूद होती है मिटो कॉंड्रिया हो गया गोल्जी बाड़ी इस इस माइटो कॉंड्रिया फिर इस इस गोल्जी बाड़ी इसथे लावा निकली मेंदेते साथ एक سंट्रक्चर सा होता है तो इस नेलिया होता है इसे हम इंडे प्लास्मी रेक्लिम कहते हैं इंडे प्लास्मी तो इसे यह रावे हो थाखते हैं और बीच में छोछटे一ए वैकीट अट्रिकुलिम हो सकते है there are small vacuoles vacuoles की types are like food vacuoles हो सकते है सब्सक्राइब बाज दफा इस तरह के vacuoles लाइटोजाइम भी होते है लाइटोजाइम इसके लाव जो animal cells होते हैं इसके अंदर आपको cylindrical इसके लाव बीच में थोड़ा बहुत ना कहलें के इस तरह फाइबर्स पड़े होते हैं जो इसके शेप को मैंटेन करते हैं इसके फाइबर्स आर नावन आज साइटोस्केलेटर इसके शेप को प्रक्राइब यह तिपिकल अनिमल सेल इडिजा टीपिकल अनिमल सेल इ्पिकल अनिमल सेल रैपोव प्लांटस होते हैं यह हम इसके प्लांटस बनाथ हें थोड़ा बात फरेक है जो जह एय नागरम Argandert तरह प्लांचे बनाते हैं धुषय के सबंट। यह पूरा और शेप दिखा है यह पूरा और शेप दिखा है यह जिसके बाहर की मेंब्रेन बिल्कुछ सी है और अंदर फोल्डिंग से नदर आएगी आपको के cycl है मीट्रम फोल्डिंग यह खेंगां अदर नायक है जाय थेखा है कि मेरा यह पीडियो जासेती में, हाँ प्राइब कहाए है आप पर नुकलियस सेंटर है विस विस झाल गोजी आप रिटर साप वी भोरों की पर तरह रहें है कि चैनल से बने हुए है रआ लाइडर था वैक्यूल की शेप मैं इसम इसें प्लाजम मेरेन है इसमें इसमें में इसें भी आपका है यह आपका एक टीपिकल अनिमल सेल है प्लांटसल और अनिमल सेल में क्या फराइख है कि एक तो अनिमल सेल में क्या होता है कि अनिमल सेल होते हैं like centriole is only present in animal cells while in the case of plant cells हमरे परस कुछ ऐसी चीज़ होती है जो के अनिमल सेल में नहीं होती है cell wall नहीं मुझद होती, cell wall जों सेल के सबसे बाहर की लेयर होती है और cell wall जों से आगे हम पढ़ेंगे cell load से बनी होगी और इसके लावा plasmo desmata these are small pores छोट-छोटे सुराख होते है small pores जो कि सिरफ plants में पाए जाते हैं इसके लावा tonoplast है ठीक है यह membrane होती है membrane of vacu इसके लावा बीच में आपको chloroplast नहीं नहीं पाए जाएंगे इसके इसके इलावा हम अगर types of cells देखें यह जनल स्ट्रक्चर था ना मुझद सेल्स का मुझद का मुझद का मुझद काम होते हैं nerve cells जो के carry करते है message को हमारे brain में पाए जाते हैं जो के communication करते हैं body के अंदर इसके लावा आपको liver cells मिलेंगे जो के metabolism के अंदर इन्वाल होंगे बहुत सादा they will metabolize इन्हीं को बनाना इसके लावा इसके लावा आपको इन्हीं स्टोमेक के अंदर कुछ epithelial cells मिलेंगे epithelial cells क्या करते हैं बहला epithelial cells यह क्या करेंगे organs की covering बनाते हैं covering इसके लावा they produce secretions like enzymes बनाते हैं hormones भी बनाते हैं epithelial cells के लावा इसके लावा आपको muscles मिलेंगे muscles जोंसे यह फैलते सू करते हैं contract and relax contract and relax contract and relax करते हैं basically इससे होता है कि movement आती है we get movement in our body we get movement in our body connective tissues होते हैं connective tissues के तर बहुत से cells आजाते हैं connective tissues में blood है white blood cells है white blood cells, red blood cells connective tissues के अंदर आते हैं इसके लावा बॉन्स हैं even skin की layer होती है connective tissues से बनी होती है dermal layer जिसे का जाता है also type होगा इस तर प्लांट्स के नर अगर हम आए so plants के नर अगर हम देखें तो scleran chyma cells होते है colon chyma cells होते है scleran chyma colon chyma इस प्लांट्स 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 इस तरह उसके नर आपको phloem cells होंगे cell cell food को translocate plant body food एक जगा से दूसरी जगा लेकर translocate these are different cell types different function different structure single cell structure से हरे को डिफाइ नहीं कर से लेकिन हमें फिर भी एक जनल आइडिया लेना होगा हर सेल्स के पार्ट का हर सेल्स के स्ट्रक्चर का इसके लब सेल्स साइजिस भी बात करते हैं हमने पिस्टे लेक्षर के अंदर बात की थी कि प्रोक्रियाटिक रिखेया था है जो ब्रक्रियाटिक सेल देरिम्यान फ़रीया था, मैंसलिए प्रोक्रियाटिक साइज्ग प्रोक्रियार का साइज था भी तो जरेकर 0.2 में कर सही, smaller, जबके जो उक्रियाटिक साइस थे, वो कितना थे? उक्रियाटिक साइस कितने साइस के थे बला? कर दो उक्रियाटिक साइस कितना हिए लएंपस्ठ लाज проп के इस अपार इसमेंड गळान तर्लिकान साइस की मैं डियाटन जबनाव कि अत थे, प्यू चयुक्तिक साइस की श्लीo met masked panel पीज अंड़ कि Network जां पढ़ द्यार दियाय। ईजैने शेख। अब कर देने डेतों इक के मिन इवींतुण आपता थे सिंग्य थे हगी तरह बनाटिक थे सिंगल ठीख थे ते हैं और खुनए दिशा हैं तो वरदसी हैं इस्तिमाल कर सकते हैं, आगे हम इसके फर्दर पार्स बढ़ेंगे, ठीक है, युक्रियाटिक सेल को फोकस में रखेंगे, यह हमारा इस सारे चप्टर के अंदर, युक्रियाटिक सेल का फोकस होगा, सो हम दुबारा रवाइस करते हैं कि आज हमने किया-किया पड़ा, सबसे पहले, हमने कुछ बेसिक टर्म चैनिली कंहिए, छैल किया होता है, इसममें बात कि माइक्रोसकोप की करते हम उसमें कमप best कॉपॉंड के लिए दिछे लिए और स्टेइनिक का पूझता है किस ऐसे होता है जब कहुआ मैंसलना है कुरह हम एक स्लाइड होती है वह हम सलuito पेस्ट लगाते हैं साटेज्चूर के पर सेल्स की सिर्भी साल बना सेल्स का पर सेल्स का फिर भी सिर्थ स्लाइड सेल्स के निफेर पर सेल्स को पर स्वाइड मायक्रशकोप्य ले घर रूचत उते हैं Electron microscope थोड़ा different procedure होता है इसका थोड़ा complicated होता है क्योंकि यहां पर आपने light नहीं बलके electron की beam यूज़ करनी होती है दूसा electron microscope की magnification ज़्यादा होती है दूसा staining भी करते हैं ताकर जो cells के different parts है वो different तरीके से नजर आए centrifuge है अगर हमने cells के further parts को study करना तो हम centrifuge करते हैं centrifuge करते है basically उनके cell density cell की structure से उनकी densities या उनके masses के लिहां से उनको separate कर देता है फिर उसको हम study करते हैं example के है तो जो eukaryotic ribosomes होते है वो ATS के होते है it is eukaryotic और 70 से उनकी प्रोक्रियार्टिक है so eukaryotic इस तरह हम cellular sizes को differentiate करते हैं और उनको cellular structures को study करते हैं फिर मैंने एक general cell structure बनाया मैंने का जी के दो part होते हैं one is protoplasm and other is a plasma membrane फिर protoplasm के दो parts further होते हैं like cytoplasm plus nuklas फिर एक cell membrane होगी जितनी भी सारी cell membrane और फिर जिस चीज ने इसको इंक्लोज किया वे इस सारा का सारा आपका protoplasm बनेगा फिर protoplasm के इंदा है cytoplasm भी शामिल होगा nucleus भी nucleus फिर further उसकी कहलें के further detail में structure बनाया उसके इंदे निक्रोलस निकलेगा सारा क्रोमाटीर मठीर होगा यह हम फर्दर आगे बाते हैं करेंगे इसके लावा mitochondria यह भी cytoplasm में वजूद होगा lysosomes, endoplasm reticulum, vacuum body सारे cytoplasm के दर लोकेट करते हैं और फिर हमने एक डाग्राम स्टड़ी की आइनिमल और प्रांट से लोकोंपेड करने के लिए कुछ पार्स हैं जो दोनों में पाये जाएंगे साइड्रोसकलेटन, paroxyzone, mitochondria, ribosome, endoplasm reticulum, rough, smooth नूकलस दोनों में लोकेट करेंगा goji apparatus होगा, lysosomes होगा और plasma membrane इसके लिए कुछ ऐसे पार्स हैं जो सिरफ animal cells में मिलेंगे centriose इसकी ग्जेमपल है और कुछ ऐसे पार्ट है जो सिरफ plant में मिलेंगे large central vacuole नहीं होता animal cells में इसके लिए टॉनोप्लास जो के vacuole के लिए रहा यह भी नहीं होगा chloroplast जो के photosynthetic नहीं photosynthesis करनी होती है यह भी नहीं होता animal cells के लिए plasma or desmata जो के छोट-छोटे pores होते हैं cells के लिए नहीं है और दूसरा cell wall जो basic difference नहीं होता नहीं animal or plant cell का cell wall भी किया जाता है plant cells है they have cell wall यह उनके outermost covering cell wall होगी plasma membrane तो होती है साथ-साथ cell wall भी होती लेकिन animal cell के लिए cell wall मुजूद नहीं होती इसके के लिए इसके के लिए cells के टाइप से नहीं है they carry messages message लेके जाएंगे brain के रिए nervous system बनाते हैं liver cells के बात करते हैं they metabolize हमारे blood को metabolize करते हैं and metabolism metabolism को ते इसे reactions को होते हैं epithelial cells जो के organ's की covering बनाएंगे or secretions बनाते हैं like they produce secretions gastric juice ग्जामपल होगी यह इस तरह saliva भी इसी तरह epithelial cells से बनता है muscles muscles contract and relax करते हैं इसके मुवमेंट आदी है connective tissues they form blood, bone, skin, etc plants पे आते हैं sclerian chyma strength देते हैं colon chyma phloem cells food को translocate करेंगे इस तरह और further cells होते हैं different function okay sizes so bacteria smaller cells 0.01 0.2 macrometer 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 10 raise to power minus 9 meter oh sorry 10 raise to power minus 6 meter सभी वो nanometer होते हैं nanometer is 10 raise to power minus 9 meter इसने एक unit use होगी armstrong armstrong 10 raise to power minus 10 meter so ये sizes को differential करने के लिए होते हैं इस तरह eukaryotic साइब 0.2 से start होते हैं और almost 200 macrometer तक जाते हैं 0.2 200 macrometer ने अने जाज़ आज़ा जाज़ आज़ा वे आगे हम राज़ा आगे हम इस के पार्स पढ़ेंगे किस अलके अज़ा आज़ा ने बनी होते हैं और तेंक यू झाल झाल